नमस्ते, राधे राधे, हेलो एवरीवन। तो जैसा कि आप सब ने कहा था कि मैम जो आपके इकोनॉमिक zoology में पढ़ा रही हूँ, ठीक है, उसके क्वेश्चन कराए जाएँ, यानी कि हमने स्टार्ट किया था सबसे पहले सेरीकल्चर, ठीक है। तो आज हम क्वेश्चन करेंगे आपके Bsc 5th semester का जो जूलॉजी का पेपर फर्स्ट है, non chordate parasitology and economic zoology, उसका पहला part, second part, third part आपका सॉरी इकोनॉमिक zoology है, जिसमें कि सेरीकल्चर हमें यहाँ पढ़ना है। तो आज हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे सेरीकल्चर के कि किस तरीके से सेरीकल्चर्स में आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके लेक्चर्स ऑलरेडी वहाँ पे आप जाके प्लेलिस्ट में हमारे Bioverse टू पॉइंट ओ पे देखेंगे तो प्लेलिस्ट में मैंने economic zoology B S C fifth sem के नाम से दे रखा है, वहाँ आप जाकर पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन, लेकिन उससे पहले अगर चैनल पे नए हैं आप, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और notes वगैरह के पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए, हमारे Telegram channel पे बताइए जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में पूछा जा रहा है कि the common name of Attacus ricini, ये मैंने पढ़ाया है आपको कि कई सारी स्पीसीज जो हैं वो सेरीकल्चर में आपको पढ़नी है। तो इसमें पूछा जा रहा है कि जो अटैकस रिसिनाई है कॉमनली उसे किस नेम से जाना जाता है, तो उसको एरी सिल्क वर्म के नाम से जाना जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जो कॉमन नेम है एंथेरा पेपिहा, ठीक है, उसका कॉमन नेम क्या है, ठीक है, उसको किस नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो एंथेरा पेपिहा को टसार सिल्क वर्म के नाम से जाना जाता है। सिर्फ मैं आंसर आपको बताते चलूँगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि which of the following silk is produced only in India, इनमें से ऐसा कौन सी सिल्क की वैरायटी है जो केवल और केवल इंडिया में प्रोड्यूस की जाती है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपके थर्ड का ही, that is muga silk. Muga silk क्या होता है, केवल और केवल इंडिया में प्रोड्यूस किया जाता है। एक टर्म है यूनी और यूनिवोल्टाइन एंड बाइवोल्टाइन, ये किससे रिलेटेड है, किस इंडस्ट्री से रिलेटेड है, apiculture, sericulture, lac culture, fish culture, ठीक है। तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सेरीकल्चर इंडस्ट्री से रिलेटेड है आपका वोल्टाइन, यूनिवोल्टाइन और बाइवोल्टाइन सेरीकल्चर इंडस्ट्री से रिलेटेड है। अब आपको तो पता होगा कि बॉम्बिक्स मोराई ही क्या करते हैं, सिल्क को प्रोड्यूस करते हैं। तो पूछा जा रहा है कि एक सिंगल फीमेल जो होती है बॉम्बिक्स मोराई की, वो कितने एग को ले करती है, यानी कि देती है, कितने एग देती है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर हंड्रेड एग्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है the weight of newly laid two hundred eggs of Bombyx mori comes to about, जो इनके वे टू हंड्रेड एग्स ये लेड करते हैं उसका वेट कितना होता है, ठीक है, उसका वेट कितना होता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा वन ग्राम, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि how many moulting occurs in larva to attain final instar stage in Bombyx mori. कितनी मोल्टिंग होती है, ठीक है, लार्वा में, मोल्टिंग का मतलब उसमें और डेवलपमेंट, कितनी मोल्टिंग होती है जिसके बाद वो फाइनल स्टेज में, इंस्टार स्टेज में आ जाता है, उसके बाद वो बॉम्बिक्स मोराई बनता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा कि उसमें कितनी मोल्टिंग होती है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा फोर मोल्टिंग्स होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है तो the length of silk thread secreted by single caterpillar of Bombyx mori is about. एक सिंगल कैटरपिलर होता है जो जिसके थ्रू सिल्क थ्रेड क्या होता है प्रोड्यूस किया जाता है, उससे अबाउट कितनी मीटर जो है सिल्क एक कैटरपिलर प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा थाउजेंड मीटर। थाउजेंड मीटर एक सिल्क क्या करता है, प्रोड्यूस करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि वन पाउंड मलबेरी जो होता है silk can be obtained from, एक पाउंड अगर मलबेरी सिल्क को ऑब्टेन्ड करना है तो उसके लिए कितने कोकून्स लगेंगे, ठीक है, कितने कोकून्स लगेंगे। जैसे ऊपर पूछा कितने मीटर प्रोड्यूस होता है, उसी तरीके से अगर एक पाउंड मलबेरी सिल्क को ऑब्टेन करना है तो कितने कोकून्स लगेंगे, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा twenty five hundred cocoons. Bombyx mori जो है the weight of single cocoon में भी, एक सिंगल कोकून का वेट कितना होता है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा टू ग्राम, ठीक है, टेंथ का करेक्ट आंसर टू ग्राम। आगे क्वेश्चंस देखते हैं हम लोग। Bombyx mori the weight of single cocoon cell may be, एक सिंगल कोकून के जो सेल का वेट है, ठीक है, वो कितना होता है, तो वो होता है आपका ज़ीरो पॉइंट फाइव ग्राम, ठीक है। पूछा जा रहा है maximum number of cocoons cut by single Nagar machine is about, एक मशीन का यूज़ होता है इनके कोकून्स को कट करने में, ठीक है। तो पूछा जा रहा है उस मशीन के द्वारा मैक्सिमम नंबर ऑफ कोकून को कट करने के लिए कितने कोकून्स लगते हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ten thousand to fifteen thousand. Next question आपका पूछा जा रहा है कि जो maximum number of eggs laid होता है वन फीमेल के द्वारा वो कितना होता है, ठीक है। थर्टीन नंबर का क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो वो होगा आपका four fifty. Stifling is related to, stifling एक प्रोसेस होता है वो किससे रिलेटेड है, तो आपका क्वेश्चन रिलेटेड है सेरीकल्चर से, ठीक है, किससे रिलेटेड है, सेरीकल्चर से। सिल्क एक टाइप का क्या है, ठीक है, एनिमल फैट है, कार्बोहाइड्रेट है, एनिमल प्रोटीन है, फॉस्फोलिपिड है, ठीक है। तो सिल्क क्या है, एक टाइप का एनिमल प्रोटीन है, ठीक है, एनिमल के द्वारा प्रोड्यूस किया जाने वाला प्रोटीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि which of the following statement is correct, इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है, कि जो ये चार स्टेटमेंट दिए हैं इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है, तो fibroin and sericin is found in silk. Silk में क्या पाया जाता है, फाइब्रोइन और सेरिसिन नाम के कंपाउंड दो प्रोटीन्स पाए जाते हैं, ये आपके सिल्क में पाए जाते हैं, ठीक है।
पूछा जा रहा है the elasticity found in silk fibre is about, कितने परसेंट इलास्टिसिटी, मतलब उसको आप खींच सकते हैं, इलास्टिसिटी कितने परसेंट पाई जाती है सिल्क फाइबर में, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सेवन्थ का C, that is twenty percent. ठीक है, पेब्रिन एक डिजीज़ होता है, वो किसके द्वारा कॉज किया जाता है, यहाँ से आपके मोस्टली क्वेश्चन हमेशा बनते हैं कि पेब्रिन डिजीज़ किसके द्वारा कॉज किया जाता है। ठीक है, तो पेब्रिन डिजीज़ किसके द्वारा कॉज किया जाता है, नोसेमा बॉम्बिसिस। ठीक है, नोसेमा बॉम्बिसिस, ये मैंने पढ़ाया भी आपको, इसके द्वारा कॉज किया जाता है। पूछा जा रहा है जो सिल्क बोर्ड का हेडक्वार्टर है, सेंट्रल सिल्क बोर्ड का हेडक्वार्टर है, वो आपके कहाँ पाया जा रहा है। ठीक है, न्यू दिल्ली, बैंगलोर, चेन्नई, कोलकाता। ठीक है, तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा बैंगलोर में पाया जा रहा है। ठीक है, सेंट्रल सिल्क बोर्ड जो है वो कब इस्टेब्लिश किया गया था। ठीक है, सेंट्रल सिल्क बोर्ड आपका कब इस्टेब्लिश किया गया था, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ट्वेंटी का भी नाइनटीन फोर्टी नाइन। तो ये आपके मोस्ट ट्वेंटी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, आप चाहें तो इनके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इस तरीके से। ये आपके मोस्ट ट्वेंटी क्वेश्चंस हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर नीचे इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। ठीक है, ये आंसर भी मैंने दे रखा है, आप चाहें तो इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, तो ये इस मोस्ट इम्पॉर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चन थे जहाँ से आपके क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं, तो ये आपके लिए हेल्पफुल होंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you everyone.